नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप LiveCities देख रहे हैं। देखिए, आज का ये वीडियो काफ़ी खास है, बहुत ही खास है, आपके काम के लिए है, क्योंकि आपके घर में भी स्मार्ट prepaid meter लगा हुआ होगा। कई जगहों पर इसका बहिष्कार हो रहा है, गाँव में मीटर तोड़ दिया जा रहा है, जो अधिकारी वहाँ जा रहे हैं उन्हें खदेड़ा जा रहा है। हमारे साथ बिहार के वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे जी हैं। पहले डिजिटल मीटर था, कुछ समय पहले तक आपके घर में भी था, मेरे घर में भी था, क्योंकि हम लोग तो राजधानी पटना में रहते हैं। अब स्मार्ट prepaid meter हो गया है, इससे काफ़ी फजीयत हो रही है, लोग इसे मतलब इसे नफरत कर रहे हैं।
ये नफ़रत नहीं है, लोग इससे परेशानी पूरे बिहार भर में दो करोड़ बिजली उपभोक्ता हैं और इसमें कोई संदेह नहीं कि पिछले वर्षों में बिहार में बिजली की आपूर्ति में सुधार हुआ है, बिजली सुलभ हुई है। बहुत जगह तो अब बिजली जो 24 घंटे में 23 घंटा बिजली रहती है। पहले तो 17 घंटा, 6 घंटा, 12 घंटा बिजली के अभाव में बहुत सारे शहरों में, प्रमंडलीय मुख्यालय में जनरेटर उद्योग चलता था। शाम के वक्त शाम ढलते लोग जनरेटर से अपने दुकानों में रोशनी करते थे, हाँ, भाड़े पर लेते थे।
भाड़े पर ले जाते थे,
इसमें सुधार हुआ है निस्संदेह। अब बिज, हाँ बिजली रहती है।
बिजली अब रहती है,
अब ये जो बिजली रहती है तो बिजली आज आवश्यकता नहीं है लोगों की, सुविधा सुविधा नहीं है ये, ये अब अनिवार्य आवश्यकता होती है।
अब आदत आदत हो चुकी है।
बिजली के बिना आपका जो सामान्य जनजीवन, उद्योग धंधा सब कुछ के लिए बिजली चाहिए।
नहीं, ये ये बात सरकार की जो है काबिल तारीफ़ है कि हाँ, बिहार में बिजली जो है अब अनिवार्य हो गया है, इतनी अच्छी व्यवस्था हो गई कि अब आदत बन गई है,
हाँ देखिए आज यही मैं कह रहा हूँ, हाँ मैं आज साढ़े सात हज़ार मेगावाट बिजली की आपूर्ति सुलभ है बिहार में।
खपत होती है।
अब ठीक है कि अब अपना कोई जनरेशन का उद्योग कर नहीं है बिहार में, बिहार सब सारा बिजली खरीदती है सरकार और वही आज सरकार की नज़र में अब लाभकारी हो गया है। बिजली खरीद कर बिजली बेच रही है सरकार। और अब यदि आप प्रारंभ से याद करें तो यहाँ कभी बिहार बिजली बोर्ड सफ़ेद हाथी कहलाता था, रोज़ दो से पाँच करोड़ तक का लॉस में बिजली बोर्ड चलता था। अब उसको सुधारने के लिए सरकार ने या कहिए केंद्र सरकार की योजना आई तो इसको बिहार में बिजली बोर्ड को भंग करके आपूर्ति कंपनी बनाई गई। तो बिहार में जैसे north Bihar power supply, south Bihar power supply, इस तरह की कंपनी 2011 में बनी। देखिए एक सबसे बड़ी बात है कि लगातार कई वर्ष तक तो आपूर्ति कंपनियां भी घाटे में रही, इसलिए कि चलाने वाले वही नौकरशाह, चलाने वाले वही इंजीनियर थे। तो धीरे धीरे बिजली में सुधार की दिशा में अब था कि जितनी बिजली की आपूर्ति होती थी रेवेन्यू नहीं आता था। केंद्र सरकार ने न सिर्फ बिहार के लिए पूरे पूरे देश के लिए हुआ कि नहीं उपभोक्ताओं को हम बिजली दें तो हम रेवेन्यू भी लें। तो इसी में अब ये prepaid meter न सिर्फ बिहार में कई कई बड़ी कंपनियां, बिहार में चार ऐसी कंपनियों को ठेका मिला हुआ है, जैसे उत्तर बिहार में अडानी की भी एक कंपनी को मिला हुआ है।
हम्म,
तो अब तक जो आपसे शुरू हुआ है, अब तो है कि अगस्त 25 तक संपूर्ण बिहार में prepaid meter लगा देने का लक्ष्य है।
हम्म।
अभी तक आज की अद्यतन स्थिति यह है कि 44 लाख घरों में prepaid meter लग चुके हैं। अभी prepaid meter जहाँ जहाँ लगा है, जो बात आपने अभी प्रारंभिक भूमिका में कही कि बहुत लोगों के लिए महंगा पड़ रहा है, इसको विरोध क्यों हो रहा है? विरोध ये हो रहा है कि जो अभी ये prepaid meter जो लगा है ना, आम शिकायत है कि मीटर बहुत तेज़ चलता है। prepaid meter का मतलब क्या है? वो ये है कि पहले आप बिजली के पैसा जमा कर देंगे उसमें।
इससे पहले मोबाइल रिचार्ज करते थे, मोबाइल रिचार्ज कीजिए तो चलेगा।
हाँ, अभी भी मोबाइल में होता है, हाँ चलेगा। तो इसमें है कि मोबाइल आप चार्ज करने के लिए 2000 भरे, तो इन जनरल शिकायत है कि 2000 भरे तो किसी को दो ही दिन में, तीन दिन में पूरा पैसा एग्जॉस्ट हो गया। ऐसा नहीं कि उस बिजली के लिए अधिक सप्लाई लिया हो, नॉर्मल लोड में भी वो खपत हो जाता है। और कभी ये भी है कि अब वो अचानक बिजली कट गई इसलिए कि आपका कोई पैसा नहीं रहा, और अब पैसा डालने के बाद भी उससे है कि 10 से 1 बजे तक यदि आपके मीटर में पैसा नहीं रहेगा, हाँ, तो उस समय की बिजली काट दी जाती है।
रात के समय में। नहीं, रात में नहीं काटी जाती, दिन की बात जी।
रात में नहीं, दिन की बात मैं कह रहा हूँ। और काट दिया तो आपको एक तरह से वो अलर्ट घंटी है कि आपका पैसा नहीं है, आप देखें, आप पैसा जमा किए तो नियम तो है कि भाई उसको आप घंटा भर में बिजली आ जानी चाहिए, लेकिन अब इन जनरल शिकायत है कि आपको नेटवर्क के प्रॉब्लम के कारण नहीं हुआ। एक तो यही शिकायत है, मीटर बहुत तेज़ चल रहा है, ये शिकायत है। और कुल मिला जुला कर इसके मॉनिटरिंग की जो सिस्टम है ना, इसलिए कि सारा प्राइवेट कंपनियों को दे दिया गया है। सब जगह ये अधिकारियों ने सब जगह एम you sign किया और ये चार पांच कंपनियों को दे दिया कि भाई आप मीटर लगाइए। वो मीटर उसी कंपनी को लगानी है। मीटर तो उपभोक्ताओं के घर फ्री लग रहा है, लेकिन ये जो परेशानी हो रही है उसको देखने के लिए कुछ नहीं है। ये बात सही है और ये भी भूलना नहीं चाहिए, जो लोग को मालूम होना चाहिए। अभी इसी एक अप्रैल से पंद्रह पैसे बिजली की रेट में कमी की गई है, लेकिन खजाने से बिजली की इस कंपनियों को पंद्रह हज़ार करोड़ से अधिक का अनुदान दिया जाता है। अनुदान किसके लिए मिलता है? अनुदान इसी उपभोक्ताओं के लिए मिलता है। तो अरे भाई, बिजली बोर्ड घाटे में चल रहा था तभी सरकार पैसा देती थी, और बिजली कंपनियों को भी चलाने के लिए सरकार उपभोक्ताओं के बदले पंद्रह हज़ार करोड़ से अधिक का अनुदान दे रही है। ये पैसा किसका है? मैं मानता हूं कि कुल मिला जुला कर एक सिस्टम में नौकरशाही में, अब तो अभी इधर हाल की जो सीएजी की रिपोर्ट आई जिसमें ये बताया गया कि नहीं अभी कंपनियां कुछ अब प्रॉफिट में आ गई हैं, 400-500 करोड़ का प्रॉफिट देने लगी हैं।
लेकिन हम प्रॉफिट के लिए चलाते हैं, बिजली मीटर लगा है, लगे सुधार के नाम पर, लेकिन उपभोक्ताओं को जो परेशानी हो रही है इसको कौन एड्रेस करेगा? ये कोई सिस्टम खास करके जो बिजली विभाग में जो लोग हैं उनका प्रोएक्टिव अप्रोच नहीं है, ये एक बहुत भारी भारी परेशानी है। और दूसरा जो मीटर को लेकर विरोध क्यों हो रहा है, जो ये कमी है वो, और बहुत ज़्यादा गाँव गाँव में तो अभी आप जानिए ना कि दो करोड़ उपभोक्ता हैं, अभी मात्र अभी चौवालीस लाख ही prepaid meter लगे हैं, तो अभी तो पूरा लगना बाकी है। जिस ढंग से ये विरोध होता है बहुत सारे शहरों में,
नहीं, ग्रामीणों, ग्रामीण एरिया में भी, ग्रामीण इलाकों इलाकों में
हाँ ग्रामीण एरिया में कहते हैं पूरे बिहार में लगना है, सरकार ने तो लक्ष्य किया है।
वहाँ तो काफ़ी विरोध हो रहा है, लोग जो है अधिकारी को खदेड़ दें,
विरोध हो रहा है, खदेड़ रहे हैं लोग, अधिकारी क्या उसमें जो वही कंपनी के लोग जाते हैं और स्थानीय थाना का सहयोग लेते हैं, उसमें कुछ हो रहा है जो परेशानी हो रही है एक अलग गांव-गांव में। अब इसको सरकार को कहीं ना कहीं जो दिखाया जा रहा है, जो सरकार के नौकरशाह फीडबैक सरकार को कह रहे हैं, तो कहीं ना कहीं खास करके तो जनता से चुनी हुई सरकार है, मुख्यमंत्री को जो आम लोगों की समस्या है इसका निदान आप prepaid meter लगाइए। जो लोग बिजली जित हाँ जो बिजली का जो, लेकिन जो तेज मीटर चल रहा है, ये जो आम शिकायत है, इसको देखने के लिए चेक एंड बैलेंस के लिए कोई व्यवस्था होनी चाहिए, अन्यथा फिर ये पिट जाएगा।
जो पहले था डिजिटल मीटर,
जो लॉ अबाइडिंग सिटीजन है, जिसके घर आप गए वो तो लगा दिया, वो दे रहा है बिजली, बिजली कट भी रही है तो अभी वो बिजली मीटर में जैसे हो आपको देने के लिए तैयार है। अब कई घर मुझे कुछ उपभोक्ताओं की आम पीड़ा का जरा सुन लीजिए। एक मजदूरी का काम दिल्ली में करता है, वो अभी बिहार के नालंदा जिला का तेलमर गांव का रहने वाला है। एक कन्हैया ने फ़ोन किया और कहा कि सर देखिए ना, हम तो दिल्ली में रहते हैं, मेरे घर में पैंतीस हज़ार का बिल आ गया है और घर में ताला लगा रहता है, अब बिल आ गया है हमारे पास, फिर हम तीन महीने में वो बिल साठ हज़ार से अधिक हो गया है, अब हम कहाँ जाएं, कोई सुनने वाला नहीं है। हरनौत में शायद वो गया, कहीं किसी से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। कई लोग इस तरह की शिकायत कर रहे हैं। किसी ने कहा कि भैया आज ही हमने दो हज़ार रुपया भरा था, कोई काम उसमें एक्स्ट्रा हमारे घर में अधिक बिजली नहीं लगी है, और दो हज़ार में सत्रह सौ रुपया तीन दिन में मेरा उसमें देखते हैं एग्जॉस्ट हो गया। ये घर घर में अधिसंख्य लोग, कई लोगों ने तो कहा कि नहीं हमारा मीटर ठीक चल रहा है, जो हम बिजली जितना उपभोग करते हैं उसके अनुरूप आ रहा है। ऐसा नहीं कि इन जनरल सौ परसेंट, लेकिन जहाँ जहाँ ऐसी शिकायत है तो छोटी सी कोई दस घर में आपने लगाया, दो घरों में भी जो शिकायत है तो यही बात से बतंगर होता है। आम लोग में जो इसके प्रति एक भ्रांति, हालांकि कंपनियों से जो सरकार ने, बिजली कंपनियों ने जो एम साइन किया था, उसमें कहा था कि नहीं हम उपभोक्ताओं को जागरूक करने का भी अभियान चलाएंगे कि आपके लिए कितना ही ज़रूरी है, आपको बिजली सुलभ चाहिए तो बिजली भी उसका शुल्क तो देना होगा। हालांकि देखिए किसान को अभी भी सरकार फ्री बिजली देती है एक तरह से, या बहुत ही सस्ते मामूली दर पर देती है, अब इस सब के लिए अनुदान देना पड़ता है। तो कुल मिला जुलाकर आज prepaid meter को लेकर के जो आम उपभोक्ताओं को परेशानी है Smart Meter को लेकर के, सरकार के आम लोगों को, उपभोक्ता को, उनकी परेशानी को मद्देनज़र कोई एक चेक एंड बैलेंस के लिए एक मुकम्मल व्यवस्था करनी चाहिए, पारदर्शिता, पारदर्शी व्यवस्था होनी चाहिए और वहाँ जो अधिकारी हैं वो जनता के लिए प्रोएक्टिव अप्रोच और उनको आंसरेबल बनाना चाहिए।
स्मार्ट मीटर,
कहीं ना कहीं इस तरह का एक ग्रीवांस सेल रहे जहाँ लोग शिकायत करते हैं तो उसका भी रिड्रेसल होना चाहिए। ये नहीं होने से जो अभी न सिर्फ भ्रांति फैली है, जो विरोध हो रहा है, अभी जो लोग बिजली तो सबको चाहिए, तो आप जब सुलभ करा रहे हैं उनको शुल्क भी देना चाहिए। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप बिजली फ्री दीजिए, लेकिन जो बिजली जितना हम उपभोग करते हैं उतना ही पैसा लीजिए। ये जो एक सिस्टम में आप prepaid meter लगा के, और अधिकारियों को तो बुझा रहा है कि चलिए राजस्व बढ़ा है, इसमें संदेह नहीं है कि prepaid meter जहाँ जहाँ लगा है, पहले था, था कि पोल पर ही लगाएंगे और उस पोल से जितने लोगों का कनेक्शन है एटलीस्ट उतना हमको मीटर में आना चाहिए। इसकी समीक्षा करें, आ रहा है क्या, क्या हो रहा है अभी भी। तो कुल मिला जुला कर सरकार के पास जो एक प्रेजेंटेशन होता है, जो एक तस्वीर दिखाई जाती है, उसको सर ज़मीन पर एक मुख्यमंत्री कहीं जाते हैं तो इसको भी कहीं नज़दीक से देखना चाहिए। ऊर्जा मंत्री हैं लंबे समय से विजेंद्र बाबू, और आपने देखा अभी उसी विभाग में एक अधिकारी की शोहरत क्या रही और क्या कुछ सुनने को मिला, किस तरह से विवाद हुआ है।
जांच एजेंसियां पहुंच गई।
हाँ, जांच एजेंसी के अभी घेरे में अभी तो उसमें मामला हुआ तो अब तो मनी लॉन्ड्री का केस भी होने जा रहा है, अभी ईडी ने उस कार्रवाई शुरू कर दी है। तो कुल मिला जुला कर जो ये सब तरह की एक स्थिति आ पड़ी है, सरकार को खासकर prepaid meter को लेकर के आपकी योजना अच्छी है तो आम लोगों के लिए दर्द का नहीं होना चाहिए, एक सुविधा का होनी चाहिए। और जो बिजली उपभोक्ताओं को भी उनके हित का, हित का मतलब आप फ्री बिजली मत दीजिए, लेकिन जितना बिजली उपभोग करें उतना ही पैसा लीजिए, इसकी मुकम्मल व्यवस्था करनी चाहिए, अन्यथा एक भी एक क्षोभ का, जनाक्रोश का विषय है, इसको एड्रेस करना चाहिए।
देखिए, जनाक्रोश जो, हाँ, जनाक्रोश जो है वो बढ़ता जाएगा तो फिर सरकार की फजीहत बढ़ेगी। बिजली आप दे रहे हैं, बिजली की लत तो लग गई है लोगों को, लेकिन जितनी बिजली दे रहे हैं उतना ही शुल्क लीजिए। prepaid meter में जो कामियाँ खामियाँ हैं, जो कमियाँ हैं, जो दिक्कतें आ रही हैं, उससे लोगों में जनाक्रोश कहीं अगर और भड़का तो फिर अगले साल चुनाव है, भुक्तभोगी फिर सरकार ही बनेगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।